सभी मित्रों को जय जय सिया राम। प्रभु श्री राम की कृपा हमारे सभी मित्रों पर बनी रहे, यही हमारी मंगल कामना है। तो भगवान विष्णु के सभी अवतारों में सबसे ज्यादा प्रसिद्ध भगवान रामचंद्र हुए। हिंदू धर्म में लगभग सभी व्यक्ति प्रभु श्री राम की पूजा करते हैं और भगवान राम को मर्यादा पुरुषोत्तम के नाम से भी जाना जाता है। भगवान विष्णु के दसवें अवतारों में से सातवें अवतार भगवान राम का है। पुराणों के अनुसार जब इस धरती पर रावण का अत्याचार बढ़ गया, देवता पृथ्वी त्राही त्राही करने लगी, तो रावण का वध करने के लिए भगवान विष्णु को इस धरती पर अवतरित होना पड़ा। रावण का वध करने के बाद भगवान राम ने दुनिया में एक बार फिर से धर्म की स्थापना की। भगवान राम हमेशा से प्रजा प्रिय थे, क्योंकि वो प्रजा का खास ख्याल रखते थे। उनके राज में कभी किसी के इंसान के साथ गलत नहीं हुआ था। दैहिक दैविक भौतिक तापा, रामराज काहू ही न व्यापा। इंसान, ऐसा कहा जाता है कि भगवान राम का नाम लेने से ही इंसान के सभी कष्टों का निवारण हो जाता है। भगवान राम का तारक मंत्र केवल सात शब्दों से मिलकर बना है, जो दिखने में तो बहुत साधारण लगता है, लेकिन इस मंत्र में अपार शक्ति होती है। अगर आपके जीवन में किसी भी प्रकार की परेशानी या दुख हो तो नियमित रूप से इस तारक मंत्र का जाप करने से आपके जीवन में आने वाली सभी परेशानी दूर हो जाती है। तो आइए आज इस तारक मंत्र के बा, बारे में बताते हैं कि ये तारक मंत्र है क्या। तो ये तारक मंत्र है श्री राम जय राम जय जय राम।